हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ dhokla. तो यहाँ मैंने ले लिया है दो कटोरी बेसन, जो कि बारीक वाला बेसन है। और ग्राम में इसको अगर मेजर करें तो ये 200 ग्राम होगा। तो यहाँ पे मैंने डाली है आधी चम्मच चीनी और बेसन पहले मैंने छान लिया है और आधी चम्मच से थोड़ा कम नमक डाला है। बहुत थोड़ी सी हल्दी डाली है, हाफ पिंच हल्दी डाली है और हल्दी हमको कम ही डालनी है वरना इसका कलर रेड हो जाएगा। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम यहाँ पर एक घोल तैयार कर लेंगे। पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही डालना है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा थिन पेस्ट इसका नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रहना चाहिए, तो इसलिए पानी हम थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे और इसको अच्छे से फेंट लेंगे करीब चार पाँच मिनट के लिए, ताकि जो इसके अंदर हमने चीनी डाली है वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। और ज़रूरी नहीं है हमें पूरी चीनी मेल्ट नहीं करनी है क्योंकि अभी हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो चीनी तब भी मेल्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर अब मैं डाल देती हूँ एक नींबू का रस। तो फ्रेंड्स, अगर हम 200 से 250 ग्राम बेसन ले रहे हैं तो हमें उसमें एक नींबू का रस चाहिए होगा, जो नींबू मीडियम साइज़ के होते हैं वो वाला। और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ जो हमने नींबू डाला हुआ है। अब फ्रेंड्स, इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच कुकिंग ऑयल, जो हम रेगुलर ऑयल यूज करते हैं वो डालूँगी और उसे डालने के बाद अच्छे से फेंट लेंगे। और थोड़ा सा मुझको पानी और मतलब मेरे को लग रहा था थोड़ा सा थिक है तो मैंने दो तीन चम्मच पानी और लिया है और इसको अच्छे से फेंट लेना है। अगर हमें आगे भी पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में और भी पानी ऐड कर लेंगे, बट अभी मेरे को ये ठीक लग रहा है। मैं आपको चम्मच से एक बार दिखा देती हूँ। हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए, हमें बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं चाहिए। तो चलिए इसे कवर करके रख देती हूँ। पंद्रह से बीस मैंने करी लीव्स लिए हैं और आठ से दस मैंने हरी मिर्च ली है पतली वाली, जिन्हें मैंने स्लाइड कर लिया है, और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया लिया है। और अब यहाँ पे हम जो अपना कंटेनर लेंगे उसको क्या कर, तेल से ग्रीस कर लिया है। तो फ्रेंड, जो हमने बैटर बना के रखा था, अब मैं इसमें एक पाउच इनो डाल रही हूँ और इस बैटर को रेस्ट करते करते बीस मिनट हो गए हैं। और अब इसमें थोड़ा सा मैं ऊपर से पानी छिड़क दूँगी ताकि ये इनो एक्टिव हो जाए। तो बस ये थोड़ा सा हाथ में लेकर आपको करीब एक, एक से दो चम्मच पानी छिड़क देना है और इसको अच्छे से और इसको अच्छे से फेंट लेंगे एक ही डायरेक्शन में। और देखिए ये आपको बहुत लाइट लगेगा और इसमें देखिए आप बबल्स देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो इसमें बबल्स आ गए हैं और अब इसको हमें ज़्यादा नहीं फेंटना है। इसके बाद हमें अपना कंटेनर लेना है और उसमें मेरे को थोड़ा सा पानी कम लग रहा था, मैंने आपको पहले बताया था कि हम पानी अगर हमें रिक्वायरमेंट होगी तो और भी ऐड करेंगे। तो दो से तीन चम्मच पानी मैं फिर से ऐड कर रही हूँ।
तो बस ये डन हो चुका है। अब मैं कंटेनर ले लेती हूँ और जिस, जिसे हमने तेल से ग्रीस किया था और इसमें मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और अगर आप, आप चाहें तो इसको जो स्टीमर होता है उसमें भी बना सकते हैं या फिर आप कुकर में भी बना सकते हैं। मैं भी कुकर में आपको स्टीम करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे कुकर में मैंने पानी पहले से ही रखा हुआ था स्टीम करने के लिए, बॉयल आने के लिए। तो यहाँ पर पानी में बॉयल आ चुका है और अब इसको मैं लीड से कवर कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, जब तक dhokla रेडी हो रहा है तब तक हम यहाँ पर अपनी सब्जियाँ ले लेते हैं, मतलब कि ये जो करी लीव्स और धनिया मिर्च है। अब हम अपना एक तड़का तैयार करेंगे। उससे पहले एक कटोरी मैंने पानी ले लिया है और इसमें मैं चार चम्मच चीनी घोलूँगी। तो इस पानी में हमें चीनी घोल लेना है। घोलने तक हमें इसको मिक्स करना है और कोई नहीं, अगर थोड़ी बहुत रह भी जाती है तो बाद में घोल लें। और यहाँ पर एक मैं नींबू निचोड़ रही हूँ और साथ ही मैं यहाँ पर नमक डालना भूल गई हूँ, तो नमक मैं बाद में डाल दूँगी। और इसको घोलना है आराम से, जैसे हम नींबू की शिकंजी बनाते हैं, हमें बस वही बनाना है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे dhokla भी रेडी हो गया है। मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देती हूँ नाइफ। तो फ्रेंड्स, अगर नाइफ नीट एंड क्लीन निकल रहा है, इसका मतलब हमारा dhokla बनकर तैयार है। मैं इसको निकाल लेती हूँ। और यहाँ पर जो हमने ये नींबू पानी बनाया था, मतलब शिकंजी टाइप बनाया था, तो इसमें मैं नमक डालना भूल गई थी, मैंने आपको बताया था। तो मैंने इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दिया है। इसको पाँच मिनट मैंने रख के छोड़ दिया था ऐसे ही। अब मैं इसको निकाल लूँगी, बहुत ईजिली निकल जाएगा अगर ये ढंग से स्टीम। तो यहाँ पर इस पर एक प्लेट रखेंगे और इसे पलट देंगे और थोड़ा सा टैप करेंगे तो बहुत आराम से ही निकल जाता है। और ये बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। मैं आपको दोनों तरफ से दिखा देती हूँ। देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। ये बिल्कुल सही मेथड है और इसको बनाने में कोई ज़्यादा एफर्ट नहीं लगते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ईजिली बन जाता है। तो यह पानी इसमें मैं थोड़े से बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ क्योंकि कटोरी छोटी पड़ रही थी, तो चीनी इसमें अभी भी नहीं घुली है, लेकिन वो उसे मैं घोल लूँगी बाद में। तो इसमें एक बार मैं आपको फिर से रिमाइंडर करा देती हूँ, मैंने इस पानी में नमक, चीनी और नींबू डाला हुआ है। यहाँ पर मैं तड़का तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं सरसों का तेल ले रही हूँ, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर छोटी सी एक वीडियो शूट नहीं हो पाई है। मैंने पहले इसमें तेल में सरसों के दाने डाले हैं और फिर मैं करी लीव्स डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने स्लाइड की हुई मिर्चें डाली हैं और धनिया हम बाद में डालेंगे। बस हमें कुछ नहीं करना, दो तीन मिनट के लिए बस इनको, शायद दो तीन मिनट तो ज़्यादा हो जाएंगे, एक मिनट के लिए अच्छे से चलाना है और फिर इन सबको हमें पानी में पलट देना है। तो इस तरह से जब ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए, इनका मतलब। अच्छा फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताती हूँ, अगर हम पानी बॉईल करके बनाते हैं तो पानी गरम-गरम पानी अगर हम ढोकले पर डाल देते हैं तो हमारा dhokla सब ख़राब हो जाता है। तो हमें इस मेथड से बनाना है तो हमारा dhokla बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी तड़का हमारा इतना ज़्यादा गर्म नहीं होगा। अगर हम पानी बॉईल कर लेते पहले ठंडा होने में बहुत टाइम लगता, तो ये तड़का हम डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है, मेरी वीडियोस कैसे लगते हैं, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं।
और मेरे channel को लाइक एंड शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर ये मैंने ढोकले के पीसेस कर लिए हैं और आपको दिखाती हूँ, इसमें जाली काफ़ी अच्छी जाली बनी हुई है। तो अभी मैं इस पर ये थोड़ा अच्छे से कटिंग नहीं हुई है। देखिए, बहुत अच्छी जाली बनी है। आप first time में ही बहुत अच्छा मार्केट जैसा ढोकला बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब इसके ऊपर हम तड़का जो मैंने बनाया था वो डाल देते हैं। तो इस तरीके से हमें पोर करना है। और इसको हमें, क्योंकि पानी इतना ज़्यादा गर्म नहीं है, पानी हमने गर्म ही नहीं करा था तो ये फ्रिज में अगर हमें इसको रख देंगे तो जल्दी से ठंडा हो, हो जाएगा। और फिर ठंडा ठंडा ढोकला आप सर्व कर सकते हैं किसी भी डिश के साथ। तो ये अच्छा लगता है खट्टा मीठा ढोकला। इसमें नमक इतना ज़्यादा मतलब नमक ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये नमकीन हो जाएगा, क्योंकि ढोकले का जो टेस्ट होता है वो खट्टा मीठा ही होता है। तो हमें वैसे ही रखना है। तो इसको मैं सर्विंग प्लेट में निकाल रही हूँ और ऊपर से ये जो मिर्च वगैरह है और धनिया मेरे हाथों से चिपक रहा है ये तो धनिया वगैरह से इसकी गार्निशिंग कर देंगे। और देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, इसका कलर भी बिल्कुल मार्केट वाला है और इसका जो टेस्ट है वो तो बहुत ज़्यादा लाजवाब है। तो मैंने आपके आपकी, इससे पहले मैंने आपके लिए इसका एक शॉर्ट्स भी अपलोड किया था। तो उसमें शॉर्ट्स में पता चल रहा है कि कितना ज़्यादा अच्छा, कितना ज़्यादा टेस्टी और जूसी है। और ढोकला बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बना था, बहुत टेस्टी बना था। हस्बैंड ने तो डिनर खाने से ही मना कर दिया, उन्होंने ढोकला ही खाया। तो आप भी इस रेसिपी को घर पर ट्राई कर सकते हैं। एनी टाइम कभी भी घर में हमें मार्केट से कभी ढोकला लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ ले, लेकर आती रहूँगी। बस आप मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, किसी की काम आ सकता है ये वीडियो, जिसको भी कुकिंग का शौक़ है। तो देखिए, आपको मैं चारों तरफ़ से दिखा रही हूँ, ये बहुत ज़्यादा अच्छा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। अब मैं आपको एक पीस उठाकर दिखा देती हूँ कि कितना अच्छा लग रहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है। मैंने आपको निचोड़ कर दिखाया, बिल्कुल नींबू की तरह से, देखिए नींबू की तरह से निचोड़ रहा है, बहुत टेस्टी ढोकला बना है।
तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।